खुशामदीद, खैर मकदम और welcome है आप सभी सामीन व नाज़रीन का आपके अपने ही पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rizwan Zahir में। आज की इस वीडियो में आप सबों से मैं बात करने वाला हूँ कि MANUU regular mode entrance test जो भी कोर्सेज़ हैं उन सबों के लिए किस डेट पर किस सब्जेक्ट का एंट्रेंस होगा। तो पहले हम ये जान लेते हैं उससे पहले कि MANUU में इतने कौन-कौन से ऐसे कोर्सेज़ हैं जिसके लिए एंट्रेंस होता है और कै-, वो कौन-कौन से कोर्स हैं जिसमें एंट्रेंस नहीं होता है। MANUU में कुल 79 कोर्सेज़ हैं जिसमें से एंट्रेंस दो तरीके से, एक कुछ ऐसे कोर्सेज़ हैं जिसका एंट्रेंस CUET के थ्रू है और कुछ ऐसे कोर्सेज़ हैं जिसका एंट्रेंस MANUU खुद लेती है। तो जिस कोर्सेज़ में एडमिशन CUET के थ्रू होगा वो उसका एडमिशन एंट्रेंस टेस्ट का डेट वो CUET NTA वो जो साइट है वहाँ इन्फॉर्म किया जाएगा और अभी उस तक डेट नहीं आई है। उसमें CUET में MANUU का BA, BCom, BSc, MLT या MIT और फिर बीटेक, ये ऐसे कोर्सेज हैं जिसमें एडमिशन CUET के थ्रू होगा। लेकिन उसके अलावा कुछ ऐसे कोर्सेज हैं जिसमें एडमिशन के लिए MANUU खुद एंट्रेंस अपना पहले से कंडक्ट करती आई है और इस बार भी कंडक्ट करेगी, जैसे BEd, DElEd, MEd, PhD सभी सब्जेक्ट्स के लिए, पॉलिटेक्निक, MBA, MCA या MTech, ये ऐसे कोर्सेज हैं जिसका MANUU खुद से एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करेगी। और इसके लिए एंट्रेंस टेस्ट का जो डेट बताया गया है वो आप बिल्कुल नोट करते चलिए कि 5 से 7 जुलाई, इन्हीं तीन डेट पर MANUU के सभी कोर्सेज में जिसका एंट्रेंस MANUU खुद लेती है उसका एंट्रेंस कंडक्ट कराया जाएगा। 5 से 7 जुलाई हम याद रखेंगे, 5 जु और छः, 5 जुलाई और 6 जुलाई को पीएचडी है। पीएचडी में जो सब्जेक्ट्स होगा आप अपना देख लीजिएगा। बाकी उसके अलावा 5 जुलाई या पहले दिन को डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन जिसे डीएलएड कहते हैं वो होगा। फिर आपका एमसीए, एमटेक है। उसके बाद हम जब हम 6 जुलाई को आते हैं, हाँ, 5 जुलाई को फिर एक और एमएड भी है, मास्टर ऑफ एजुकेशन। जब हम 6 जुलाई को आते हैं तो उस डेट पर हमारा एमबीए और बीएड साइंस के सब्जेक्ट्स, साइंस का है तो बायोलॉजिकल साइंस, फिजिकल साइंस और मैथमेटिक्स, ये तीन ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनका एंट्रेंस टेस्ट 6 जुलाई को कंडक्ट होगा। उसके बाद लास्ट डेट जो आता है 7 जुलाई, तो 7 जुलाई को सिर्फ बीएड उर्दू और एसएसटी ये दोनों सब्जेक्ट्स हैं, इन्हीं दोनों सब्जेक्ट्स का 7 जुलाई को क्या होगा, एंट्रेंस टेस्ट होगा। और 7 जुलाई के बाद 8 जुलाई को सभी का प्रीलिमिनरी आंसर की यानी प्रोविजनली आंसर की रिलीज़ कर दिया जाएगा। अगर किसी क्वेश्चन पर किसी को कोई डाउट है, कोई सेटिस्फाइड नहीं है, तो फिर उस पर चैलेंज कर सकता है और उसके 2 से 3 दिनों के बाद उसका फाइनल आंसर की रिलीज़ होगा। फाइनल आंसर की के कुछ दिनों के बाद तो फिर वो मेरिट लिस्ट आता है। और बाकी डिटेल्स के लिए आप हमारे अगली वीडियो का इंतज़ार करें। तो आज की इस वीडियो में दीजिए हमें इजाज़त, हम फिर मिलेंगे आप सबों से। तब तक के लिए शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।